आप भी अपने सफेद होरे बालों को काला करने के लिए यूट्यूब पर वीडियो खोज रहे हो तो पूरे यूट्यूब पर इससे अच्छी और जबरजस्त वीडियो आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी हाँ जी दोस्तो मेलकम बैक टू माई चैनल उम्मीद करती हूं ज्यादा खराब होते हैं आप इस्तिमाल करके देखना ये रेमेडी 100% वक करेगी इसे लगाना भी आसान है और बनाना भी इसे हफते में आप दो बाल लगा सकते हैं बनाके रख सकते हैं कोई परिशाई नहीं है तो इसके लिए एक लिलना बीटू ठाजी चुकंदर और ए अद्रक का जूसी बहुत ज्यादा पावरफुल होता है और वी टूट को तो मैंने सबको अच्छी से वास करके पहुंचके फिर कद्दूकस कर लिया है तीनों चीजों को एक वी टूट है एक इंचवर टुकड़ा अद्रक है और एक चोटा समने आवला लिया है अब आपक चीजें जो मैंने कद्दूकस किये और इसको हमें धीमी गैस पर वालना है इसको बनने में तकरीवन 5-6 मिनट लगेंगी तो इसके लिए सबसे पहरे मैं डाला इसमें दो चम्बत चाय की पत्ती यह हमारे बालों में को बहुत अच्छा कलर देती है ब्लैक भी बनाती है करती है और इसके बाद हम सारी चीजें जो हमने तीनों कद्दूकस की हुई हैं बेट रूट आवला और अद्रक इन सबको अच्छे से इसमें डाल देंगे और धीमी गैस पर हम इसको जो हमारे प्रोसेस ही चलेगा धीमी गैस पर वालेंगे 5-6 मिन इसमें लगे अब इस ज साथ आपने देखा हो बाल ड्राई भी हो जाते हैं बाल रूखे सुके होते हैं बाल टूटने और जढने भी लगते हैं इसके बाद मैं इसमें डालूंगी एक चम्मस तक्रीवन कलोंजी कलोंजी और यह है एक टुकड़ा रतन जोत आपको आजा आराम से मिल जाएगी पंस एक इंच बाद टुकड़ा अद्रक और रतन जोत कलोंजी पाउडर और चाय की पती डालिए सारी चीजों को बनने में अवलने में तक ही 5-6 मिट लगें धीमी गैस पर बहुत बढ़िया सल्यूशन त्यार हुआ है मैंने इसको छान लिया है कितना प्यारा कलर आ रहा है भी और मैंने इसको छोड़ दिया था तकरिवन 5 मिनट के लिए देखो लोहे के बरतन में इस रेमेडी को आपको प्रिपियर करना है सिर्फ लोहे के बरतन में अगर आप बाल काले करना चाहते हो न तो मेरे कहने से लोहे का बरतन ले जो भी आपके पास हो नहीं है तो आप खरी काई पाउडर मिक्स आपको मिल जाएगा मार्केट से तकरिवन 2-3 चमच यह भी सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है जो मेहनी है यह भी मारे बालों को बहुत प्यारा कलर देती है लेकि महनी बाल लाल करती है लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा इसके साथ और होने की भी होती है बाल सफेद होने की भी होती है सारी समस्यां खत्म होके आपके बाल काले घने लंबे और खुबसूरत बनेंगी कहते हैं महनी बालों को ड्राइ करती है इसके लिए आप अगर आपको भी परिशानी तो आप इसमें दही डाल सकते हैं सडसों का तेल डाल सक तो मैंने इसमें 2-3 चमबस तही डाली है सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करने के लिए आप यह जो रमेडी त्यार कर रहे हो अगर रात को प्रिपेर करके रखते हैं अगर आपको इस्तवाल करना देखना कितना बढ़िया कर आपको देगी है तो अब इसको बना करके मैं र रेड डार्क ब्राउन डार्क मेरून था उसके इसा कलर हो गया है अगर मैं पूरी रात छोड़ूंगी उसके बाद अगले दिन या दो दिन वाद इस्तमाल करूंगी तो कितना बढ़िया हमारे बालों में ये कलर देगी आप जार से जो डाई लेके आते हैं हेर कलर लेके जाते हैं वो हमारे बालों को और ज़्यादा खराब करते हैं इसे चाई बाल आपके सफेद हो रहे हैं तो भी इस्तमाल कर सकते हैं अगर आपके बाल सफेद नहीं हो रहे हैं तो भी आप इस्ते प्रकॉशनली इस्तमाल कर सकते हैं इससे बाल सफेद नहीं होंगे सारी फिर एक घंटे के लिए आपको अपने बालों में फिर लगाना अपने बालों में फिर एक घंटे को छोड़ देना है फिर किसी पहले सेमपु नहीं करना सिर्फ पानी साधा पानी से वास करना है रात को अच्छे से गच करके तेल लगाना अगले दिन सेमपु करना ठीक है ऐस से करके देखना अच्छा लगा हो तो लाइक सेर करना